नमस्कार वेब वारता में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ प्रीती और हमारे साथ मौजूद है वेब दुनिया के संपादक जयतीप करनी जी तो सबसे पहले बात करेंगे भारत पाक संबंदों के बारे में अमेरीके दौरे के दौरान पाकिस्तान की प्रधान मंतरी नवाज शरीफ को साफ तोर पर ये कहा गया है कि भारत पाकिस्तान के संबंदों के बारे में आपसी बात चीत कर इस मामले को सुलचाया जाए क्या लगता है सर आपको इस मामली पर पाकिस्तान कितना सकारत्मक रुख दे सकता है देखे एक तो सबसे यह जो यात्रा थी नवाज शरीफ की प्रदान मंतरी उनकी यह दूसरी अधिकारी की यात्रा थी अमेरिका की और बहुत महत्पून थी हम शुरू से यह जानते हैं कि अमेरिका और पाकिस्तान के संबंद रननीटिक कारणों से बहुत मजबूत रहे हैं दोनों एक दूसरे के बहुत करीबी रहे हैं और इसमें भी कोई अब शक और शुबह नहीं रह गया प्रधान मंतरी नवाज शरीफ जो है पाकिस्तान के उनकी यात्रा इसलिए भी एहम थी कि एक तो उनके देश में जो हालात है वो बहुत बहतर नहीं है वहाँ पर लगातार जो एक बार फिर सेन विद्रो के जो अबारत है वो पड़ी जा रही है सेना जो है वो अपनी तरीके से अपनी बाते मनवाने के लिए पाकिस्तान में लगातार जानी जाती रही है और इसी इनी नवाज शरीफ का तक्ता पलट परवेज मुशर्फ ने किया था जब हम जानते हैं कि वो एतियासिक बातचीत हुई थी आडवानी जी और नवाज शरीफ के बीच और उसके बाद में तक्ता पलट हो गया था और वहाँ पर सेनी सरकार आ गई थी और ये तयारी की थी पाकिस्तान ने पाकिस्तान के अधिकारियों ने उनके आईसाई के प्रमुक हैं रिजवान अख्तर वो इस यात्रा के पहले से वहाँ पर अमेरिका में मौजूद थे लगबग डेड़ दो साल की मेहनत से एक डोसियर तयार किया गया जिस डोसियर में उन्हों कि उनको बदला गया तो इन सब हालातों के बीच जब नवाज शरीफ वहाँ पहुंचते हैं और वो अमेरिका को यह समझाने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से उनको भारत के खिलाफ पाकिस्तान का साथ देना चाहिए और वो जब कोशिशें पूरी तरह से नाकाम हो जात लेकिन इसके बाव जो नियंतरन रेखा पर सी स्पायर का लगातार होता हो लंगन तो इस मामले में भारती नेत्रत्व को क्या संबाद की नीती कायम रखनी चाहिए या फिर इसका मूतोर जवाब देना चाहिए देखे लंबी बहस का मुद्धा रहा है और जिस तरीके की नीतिया वर्तमान जो एंडिये सरकार है उसने अपनाई है उसको देखते वे भी पाकिस्तान की हालत बहुत खराब हुई है और जब भी हमने देखा है कि महां से दो गोली चली है तो दस गोली चलाने का और ये पै पाकिस्तान की बातचीत से पहले बुला कर उनसे बात करेंगे तो हम आपसे बात नहीं करेंगे एक और जो बड़ी करारी हार रणनितिक स्तर पर कूटनितिक स्तर पर पाकिस्तान की हुई है वो ये है कि जो वर्तमान विदेश मंतरी है अमेरिका के जॉन केरी उनको दरसल प पाकिस्तान के लिए विश्व मंच पर एक बहुत बड़ी हार है क्योंकि जौन केरी जो कि यूं भी पाकिस्तान के हितैशी माने जाते रहे हैं उन्होंने दो टूक लहजे में उनको ये कहकर लोटा दिया है जो संयुक्त बयान बराक ओबामा और नवाश शरीफ जी का आया है उसमें भी हम देखे तो 4-5 मुद्धे हैं ऐसा भी नहीं है कि सारे ही मोर्चों पर भारत को बहुत बहतर उसमें देखने को मिला है जैसे पाक अधिकर कश्मीर में जो बिजली के सहिंद्र बनाये जाने वाला मामला है उसमें दोनों के बीच में करार हुआ है और भारत इसक पाकिस्तान की सरकार है उससे बाचीत करने के लिए अमेरिका मनवा पाया अमेरिका के शुरू से मुद्दा रहा है कि जो अफगान की तालिबान सरकार है उससे संबन बहतर हो बाचीत की टेवल पर उसको लाया जाया और उसके लिए पाकिस्तान का और नवाज शरीफ का इस पाकिस्तान लगाया है कारवाई करे और उस आतंगवादी संगठन की गतिविधियों को रोकने के लिए पाकिस्तान क्या कदम उठा रहा है यह हम जानना चाहते हैं तो जब उसके बारे में कहा गया है तो निशित तोर पर मुझे लगता है कि अब अमेरिका ने दबाव बनान जी देखिए रस्मी तोर पर तो पाकिस्तान ये कहता आया है कि वो ऐसा नहीं करता है वो खुद आतंगवादी हमलों का शिकार होता है लेकिन उसके भीतर के जगने हम वो जानते हैं को शिया सुन्नी के जादा हैं वो सेना के और सरकार के जादा हैं और दरसल भारत में जो आतंगवाद भेजा जा रहा है वो उसको पूरी-पूरी उसकी हमायत पूरी-पूरी उसकी सरपरस्ती पाकिस्तान के जरीए हो रही है तो पाकिस्तान की सरपरस्ती में जो आतंगवाद का दंच भारत जहल रहा है अब समय आ गया है कि दुनिया उसके खिलाफ उट खड़ी टूछप लेगा लंता हैं इसराइब युक्रव। भारत में पारत स्यायके कमाने लोग्शुल कि है। उसको लेकर तमाम कूट नीतिक बातें अब आगे जारी हो चुकी हैं लेकिन ये कैसी बात नहीं जो छुपी होई थी लेकिन अमेरिका के मंच पर जाकर जब इस तरह की बातें सामने आती हैं तो निशित तोर पर जिस तरह की परमानुस चक्ति अब पाकिस्तान बन गया है उस उसके खत्रे को सारे विश्व को उसी दरश्टी से देखना चाहिए अमरिका द्वारा पाक को ये भी हिदायत दी गई है कि वो सभी आतंकी संगटनों पर समान रूप से कारवाई करें जबकि अब तक ये होता आया है कि पाकिस्तान के वाल उन्हीं कुटों पर कारवाई कर है यहां पर हम लगातार इस तरह के आतंकी संगटनों द्वारा की गई है पंजाब में आतंकवादी पकड़े जा रहे हैं वो लगातार अपने बात कह रहे हैं कि पाकिस्तान में उनको प्रेशिक्शन मिला है उधंपूर के पास आप जब एक आतंकवादी को पढ़ते हैं वो आपको बताता है कि उसको पाकिस्तान में ट्रेशिक्शन मिली है तो इस सारी प्रेशिक्शन के पीछे यदि पाकिस्तान और उसकी सरपस्ती में वहाँ पर रहने वाले लोग शामिल है तो उनके खिलाफ दरसल पाकिस्तान क्या करवाई कर रहा है क्योंकि अब बातचीत हम क्या करेंगे हम बात्चीत उन्से करना चाहतें कि आप आतंगबात को खत्म कीजिए वह बात वो करना नहीं चाहतें कश्मीर हमारा अभी नहीं हिस्सा है ना सिर्फ कश्मीर हमारा अभी नहीं हिस्सा है बलकि हमारे कश्मीर का एक हिस्सा आपने कबजा रखा है उस कबजे क कारी कुछ आनने के लिए आप लॉगिन करें हमारी वेबसाइट www.webdunia.com